दोस्तों नमस्कार। आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। ये फार्मिंग को चला रहे हैं, पिछले चार सालों से फार्मिंग कर रहे हैं और तीन साल पहले इन्होंने घना आबादी बिल्कुल पटना में किया था, मेन शहर में, और वहां से डेढ़ साल पहले यहाँ फार्म इन्होंने शिफ्ट किया है। यहाँ फार्म शिफ्ट करने पर टोटल चीजें इन्होंने खुद ही बनाया है और बकरियों को स्लेटेड फ्लोरिंग पर यानी ऊंचाई पे रखे हुए हैं। तो बहुत संघर्ष भरा जीवन रहा है इनका। तो क्या-क्या इन्होंने किस तरीका से फार्म बनाया, इतना स्ट्रगल करके चार साल कैसे इसमें टिके रहे, इतना बकरियों को देखभाल अकेले किस तरीका से कर रहे हैं, क्या दवा देना पड़ता है, क्या वैक्सीनेशन लगाना पड़ता है, ऊपर में जो bakri को ये रखे हुए हैं कितना इन्वेस्ट हुआ, कि, यानी कितना खर्च हुआ और इतना खर्च करने से क्या फायदे हुए, कितना सुरक्षित बकरियां और बच्चे रहते हैं और किस तरीका सुरक्षित तरीके से कर रहे हैं। तो बहुत कुछ आज के वीडियो में आप सीखने जा रहे हैं कि एक ऐसा युवा जो अपने घर से दूर रह के अकेले, बिल्कुल अकेले सारा सिस्टम एक जगह इकट्ठा करके और आराम से bakri palan कर रहे हैं। जितना स्ट्रक्चर ये बना हुआ है टोटल इन्होंने खुद ही बनाया है। तो इनसे हम सारी चीजों को पूछेंगे और बिल्कुल आप समझ पाएंगे कि भाई आप अगर करते हैं तो किस तरीका से छोटे मेमने को बचाएंगे, यदि आप करते हैं फार्मिंग तो छोटे मेमने को किस तरीका से बचाएंगे, बकरियों को देखभाल किस तरीका से करेंगे। बीमारी से बचने का सबसे बड़ा तरीका ये ट्रेनिंग के समय ही बोल दिए थे और पहले ही ये सोच लिए थे कि मैं ये तरीके से करूंगा कि बकरियां बीमार होगी ही नहीं। तो पिछले चार सालों का अब इनके पास एक्सपीरियंस है, तो ये खुद ही बताएंगे कि भाई बकरियां बीमार होती है या नहीं होती है, जिस तरीके से रखना चाह रहे थे और उसी तरीके से रख रहे हैं, तो इससे क्या इनको लाभ हुआ, ये सभी चीज वीडियो में आज आप समझेंगे। अपना नाम और पूरा पता दर्शकों को बताएं।
मेरा नाम पिंटू है और सिपारा गुमटी के पास मेरा घर है। पहले मैं वहीं पे फार्मिंग किया था और यहाँ ये संपाचक रोड में बरना गांव पड़ता है। बरना गांव में ये फार्म बनाया हुआ है, परसा नियर स्टेशन है।
परसा के बगल में ना।
हाँ,
तो पि-, पिंटू जी, पिछले लगभग कितने सालों से आप ये फार्मिंग कर रहे हैं?
हम पिछले तीन सा, चार सालों से ये फार्मिंग कर रहे हैं। अढ़ाई साल करीब घर पे बिताए हैं और डेढ़ साल करीब, साल डेढ़ साल यहाँ हुआ है।
तो घर पे आप घना आबादी बिल्कुल शहर में आपने किया, तो वहाँ जगह की दिक्कत था या कोई ऐसे पारिवारिक प्रॉब्लम जो भी है, मेन तो जगह का दिक्कत वहाँ हुआ होगा।
हाँ हाँ, जगह को वहाँ बहुत ज़्यादा दिक्कत था, ग्रीन पाउडर नहीं मिल पाता था और वहाँ पे कंजस्टेड था, कहीं बाहर निकालने के लिए भी फैसिलिटी नहीं था। यहाँ की चराई पे भी रहता है और यहाँ घूमने फिरने के लिए फ्री स्पेस है, घास भी मेरा अपना खेत में हो जाता है, तो यहाँ खिलाने का भी दिक्कत नहीं होता है उतना।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि बाहर बिल्कुल खुला एरिया है और बिल्कुल ग्रामीण माहौल है। जो आप स्लेटेड फ्लोरिंग बनाए हैं यानी चाली पर bakri को बनाए, और पहले भी आप बोलते थे कि जब भी मैं रखूंगा तो ऐसे ही रखूंगा, तो क्या सोच के आप बोलते थे पहले बताइए, पहले का बात।
इसमें ज़्यादा सुरक्षित रहता है, इसमें गंदगी नहीं होता है और हमेशा झाड़ू वगैरह ये सब नहीं करना पड़ता है। मैं अकेले कर लेता हूँ। यदि मैं ज़मीन पे रखता तो दिन भर में दो बार तीन बार झाड़ू देना पड़ता, bakri गंदा होता और इन्फेक्शन बढ़ता ज़्यादा और मोर्टिलिटी उसमें ज़्यादा होता है। सब जगह मैं देखता हूँ सब ज़मीन पे रखता था तो उसका दिक्कत होता था। हम सोचे मैं नया हूँ तो हमसे हो नहीं पाएगा, इसलिए मैं सोचा था कि जब करूँगा तो एलिवेटेड ही करूँगा, स्लेटेड फ्लोर पे ही करूँगा। फ़ौरन सबका वीडियो देखता था तो वहाँ सबका सही रहता था कि वो सबका अच्छा अच्छा से रहता था तो हम भी सोचे थे कि यही कर, इसी से करूँगा। और यही मेरे लिए फ़ायदेमंद भी है और ये ज़मीन पर हमसे संभव नहीं है, उसमें खर्च ज़्यादा गिरता है।
खर्च ज़्यादा गिरता है बनाने में या बीमारियों में?
बीमारी में भी और रख रखाव में भी और लेबर कॉस्ट भी ज़्यादा पड़ता है।
यानी कि उसमें सफाई करने के लिए आदमी चाहिए और बीमारी का खतरा बना हुआ रहता है।
हाँ। हाँ बीमारी खतरा बना।
बकरियों को नमी से एलर्जी है, उसे सर्दी, जुकाम, निमोनिया बहुत तरह के बीमारियों का सामना करना पड़ता है नमी के संपर्क में रहने के कारण। तो नीचे रख भी bakri palan हो रहा है, मैं भी करता हूँ, लेकिन सफाई का विशेष ध्यान रखने होते हैं। लेकिन अगर ऊपर इस तरीका से बना के रखे हुए हैं तो इससे क्या है कि जो भी bakri मैगनी करती है या जो भी छोटे बच्चे मैगनी करते हैं या पेशाब करते हैं तो डायरेक्ट वो नीचे चला जाता है। तो बिल्कुल नमी के संपर्क में बकरियां नहीं रहती, जैसे कि हम ऊपर अभी खड़ा हैं तो बिल्कुल कोई भी पेशाब का स्मेल ये ऊपर नहीं है, यानी कोई भी अमोनिया गैस कहीं से भी ऊपर नहीं है, क्योंकि अमोनिया गैस ढाई से दो ढाई तीन फीट के लेवल में ही रहता है, उससे ऊपर वो आता नहीं है, भारी गैस होता है। तो जो भी bakri पेशाब की नीचे गया और नीचे का गैस ऊपर नहीं आ पाता है तो बकरियां सुरक्षित रहती है। यही देखने को मिल रहा है ना।
हाँ हाँ हाँ।
तो जो आप ये एरिया बनाए हैं तो पूरा एरिया जो आपने फार्मिंग के लिए कवर किया है वो कितना है, थोड़ा सा इधर आइए।
करीब करीब एक बीघा के आसपास ये पूरा प्लॉट है और घास के लिए अलग से लिया हुआ है दो अढ़ाई बीघा तीन बीघा। और ये फार्म के लिए एक बीघा जिसमें bakri घूमता फिरता टहलता रहता है और ये शेड बना हुआ है करीब करीब बारह सौ स्क्वायर फीट में।
मैंने पूरा एरिया एक बीघा का है, जिसमें से आधा में आपने बाउंड्री किया है और बाकी घास के लिए आपने छोड़ दिया।
हाँ हाँ।
और जो शेड आप बनाए हैं
हाँ ये बारह सौ स्क्वायर फीट में
1200 स्क्वायर फीट में सिर्फ शेड शेड है।
शेड है ये।
लंबाई चौड़ाई कितना है इसका?
इसका लंबाई बारह फीट बाई सौ फीट है।
100 फीट लंबाई और चौड़ाई 12 फीट। इसमें कितने बकरियों तक आप रख चुके हैं?
अभी तक तो इस टोटल मिला के बच्चा वगैरह सब मिला करके अस्सी नब्बे के आसपास होगा। कभी
अभी 80-90 है, तो इससे भी ज्यादा हुआ था या फिर इतना पर अभी है?
इतना पर अभी है, इससे ज़्यादा नहीं हुआ था।
इतना इतना इससे ज्यादा हुआ नहीं।
नहीं,
तो कहने के मतलब जितना एरिया ये बताए इसमें 80-90 bakri अभी है और साथ में पचास और भी अट जाएगा, एडजस्ट पचास और इसमें हो सकता है।
इसमें अभी पचास और हट जाएगा। हाँ
तो कहने के मतलब 80 और 50 140 bakri तक इसमें रह सकती है।
हाँ, एक सौ चालीस डेढ़ सौ तक आराम से। इसमें मेन है कि रात में ज़्यादातर इसको रहना है, दिन को तो बाहर घूमते फिरते अपना बाहर ग्राउंड में रहेगा।
हम्म, जैसे ऊंचाई पे बकरियों को रखते हैं, चालीनुमा जगह पे bakri को रखते हैं, तो कम जगह में ज़्यादा bakri को रख सकते हैं, क्योंकि घनत्व से बीमारी वाला संभावना नहीं होता है, जो भी गंदगी की वो नीचे चला जाता है। तो अभी आपके पास 80 के लगभग बकरियां हैं और छोटे मेमने कितने हैं?
छोटे मेमने वही बीस के आसपास होगा, बीस से पच्चीस।
तो bakri के अनुपात में मेमने तो उतना है नहीं, इसका मतलब है अभी बकरियां गाभिन है सब लगभग।
नहीं, गाभिन नहीं, हम गाभिन क्रॉस इधर बहुत कम करवा रहे हैं। उसका बॉडी वेट बनेगा तो क्रॉस कराएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो दूध वूध वगैरह अच्छा, लगातार बच्चा लेते रह जाने से दूध कम आता है, बकरी का शरीर उतना तैयार नहीं होता, कमज़ोर हो जाता है, इसलिए लेट करके कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। थोड़ा लेट कर रहे हैं कि भाई हीट में भी आ रही है तो उसको मिस कर दे रहे हैं,
और रखने का व्यवस्था भी उतना बना हुआ नहीं है कि आएगा तो फिर रखेंगे कहाँ।
तो बच्चे का कुछ व्यवस्था रखने का कर लेंगे, उसके भी प्रजनन करवाएंगे।
हाँ,
ब्रीडिंग कराने के लिए जो आप नर रखे हैं वो तो मैं देख रहा हूँ कि मिक्स ब्रीड में और बहुत अच्छा ही नर है, तो उसका क्या परफॉर्मेंस रहता है?
परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, बहुत अग्रेसिव रहता है, खतरनाक भी है पूरा।
देखिए भाइयों, किस नस्ल पे आप काम कर रहे हैं वो मायने नहीं है, मायने ये है कि उसी नस्ल पे आपको काम करना है जो आपके एरिया में आसानी से बिक जाए। तो पिंटू जी देसी नस्ल पे कर रहे हैं, कुछ बर्बरी है, कुछ मिक्स ब्रीड है, और इन्होंने नर बहुत शानदार रखा है मिक्स ब्रीड का। और नर मैं ही इनको आज से लगता कितना हो गया,
तो साढ़े तीन साल चार साल हुआ हुआ होगा देना,
हाँ साढ़े तीन साल पहले मैंने ही इनको बच्चा दिया था नर, जो आज इतना बड़ा हो गया है। और कितना वजन लगभग उसका अभी होगा पिंटू जी?
पचास साठ से ऊपर ही होगा। अग्रेसिव बहुत ज़्यादा, इसीलिए उसको हम हटाते नहीं है। सब जगह जाते हैं तो बोका को देखते हैं, छूते छाते हैं तो कुछ नहीं करता है। इसको छूते हैं चाहे कुछ एक हल्का से इसे हम ऐठिया जाते हैं तो हम ही को मारने लग जाता है।
मैंने एग्रेसिव है,
हाँ, अग्रेसिव है मतलब, और सुंदर भी बहुत ज़्यादा लगता है देखने में, खूबसूरत है।
हम्म, अच्छा भी, खूबसूरती भी है। हाँ, और नर एग्रेसिव होना ही चाहिए। तो जितना आप एरिया देख रहे हैं बारह सौ स्क्वायर फीट बोले ना, ये बारह सौ स्क्वायर फीट में इन्होंने बकरियों को ये रखे हुए हैं, बच्चों को रखे हुए हैं, और साइड में चारा और दाना भी इनका इतना में ही एडजस्ट है,
हाँ, वो सब के लिए अलग से बन, बन जाएगा बाद में फिर।
बाद में बन जाएगा, लेकिन अभी आप इसी पे रखे हुए हैं।
हाँ, अभी इसमें जगह नहीं है तभी यहीं रख रहे हैं।
तो इस तरीका से ऊंचाई पर बनाने से आपको राहत मिलता है कि बरसात इधर हुआ फिर पानी आया तो कोई
अब बरसात कुछ भी हुआ, अथी हुआ तो कोई तरह के यहाँ दिक्कत नहीं होता है। इधर कुछ दिन पहले क्या होता है, ये आधा बना होने था तो हम बीस बच्चा नीचे रखे, बीस बच्चा में से दस बच्चा मेरा आ, मर गया।
ओ, मैंने ऊपर रखते हैं तो स्वस्थ है, और जैसे ही बच्चा बीस नीचे रखे तो दस बच्चा मर गया।
हाँ, नहीं, वो बीस बच्चा शुरू से ही नीचे रखे, दो महीना तक उसी अब बना नहीं पा रहे थे। हम सोचे कि चलो काम चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, और उसी जगह पेशाब पैखाना करते गया, झाड़ू वगैरह चूना वगैरह तो देते थे, लेकिन वो, वो उसका अथी से सब घुटने के बल पर, पर बुलने के लिए शुरू हो गया, कमजोर होते चल गया, इन्फेक्टेड हो गया, और धीरे धीरे करके आठ नौ बच्चा मर गया। तो उस कारण सब क्रॉस कराना हुआ, लेकिन फिर भी कुछ कुछ बकरी जबरदस्ती बोका के यहाँ से जा करके अपने से क्रॉस करवा लिया, उसके कारण फिर से पंद्रह बच्चा आ गया।
हम्म।
तो पंद्रह बच्चा आया तो इस बार उसको ऊपर ही रखें तो सब स्वस्थ है, बढ़िया से है अभी।
आपको कहने के मतलब है कि नीचे में बकरी बच्चे आपके बीमार हो जाते हैं, ऊपर बच्चे आपके जल्दी बीमार नहीं होते।
नहीं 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 होता है।
देखिए, जो आदमी नीचे फार्मिंग जिसे मैं भी कर रहा हूँ और भी लोग करते हैं, तो बहुत ज़्यादा केयर करने होते हैं कि भाई अमोनिया गैस से बचाव के लिए सफाई व्यवस्था सारे करने होते हैं, और नीचे भी लोग बचाते हैं, लेकिन ये एक अकेले हैं, सिंगल पर्सन होकर इतना ये काम कर रहे हैं। और ब-, एक बात मैं और बता दूं, इनका बैकग्राउंड बहुत ही तगड़ा रहा है, इंजीनियर रह चुके हैं आप।
हाँ, कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर, हर हरनिवास डकबंगला चौराहा पे मेरा कंप्यूटर का दुकान था। इधर छः महीना पहले मैं छोड़ दिया हूँ उसको।
तो दुकान इंजीनियर हार्डवेयर का दुकान छोड़ने के बाद और इंजीनियर हैं आप, उसके बाद ये bakri palan चुने, कैसा लगता है कि एक इंजीनियर लड़का होके bakri पोस रहा है?
नहीं ठीक है, हमको कोई दिक्कत नहीं लगता, हमको अच्छा लगता है।
बहुत लोग इग्नोर, बहुत लोग बहुत तरह के बात बोले हों।
उससे मतलब नहीं, लेकिन इसमें हमको फ्यूचर अच्छा दिखा तो हम किए। वो काम करने के लिए आज के डेट में सबको तैयार है, ये काम हमको पता है सबसे होगा नहीं।
ओह, बड़ी बात है। मैं भी यही सोच के इस लाइन में हूं कि भाई कोई भी काम में कोई भी कर लेगा, लेकिन bakri palan में सब लोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको मजाक उड़ाने से ही फुर्सत नहीं मिलेगा।
हाँ हाँ, इसमें सब डिमोरलाइज करने के लिए आते हैं कि अभी तक कितना बेचे हो, कितना कमाए हो, कितना इनकम हुआ है।
कब पिंटू जी? एक भी आदमी,
तो हम यही सब सोच सोच के आए हैं कि चलो सबको तो ऐसे करेगा तो सब अपने पीछे हट जाएगा, तो हमको इसमें कंपटीशन। अब वो काम हम बीस साल से कर रहे हैं तो उस काम को हमको छोड़ने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन उसमें इतना ज़्यादा कंपटीशन हो गया था कि बहुत कम इनकम हो गया था। जो काम पहले मैं दो हज़ार में करता था वो दो सौ रुपये में करना पड़ता था।
जैसे कहने का मतलब लोग पूछते हैं कि इनकम क्या हुआ, तो कितना से शुरुआत किए थे और अभी कितना है, यही इनकम है। कितना है शुरुआत किए थे?
हम bakri और एक ब्रीडर से शुरू किए थे।
पंद्रह bakri एक ब्रीडर शुरुआत किए थे और आज के डेट में आपके पास अस्सी bakri है और ब्रीडर है।
हाँ हाँ
तो पंद्रह घटाते हैं अस्सी में तो कितना हो गया? पैंसठ।
हाँ,
तो पैंसठ का कमाई और बीच में बेचे भी?
बेचे हैं, आठ दस खस्सी बेचे हैं और पाँच छः खा गए हैं।
अच्छा, पंद्रह बेचे हैं और पांच खा गए हैं, तो यानी कि बीस इन्होंने हटाया है और बाकी अभी इनके पास अस्सी से प्लस है और बाकी छोटे मेमने हैं और दस शुरुआत से, शुरुआत दस या पंद्रह से हुआ था। तो यही कमाई होता है कि आप बेचेंगे तो इससे पैसे आएंगे। और चूंकि, चूंकि इनका स्ट्रगल लाइफ रहा है, वहां से फिर यहाँ चेंज करना और बनाने में वक्त लग जाना, ये जो पूरा जो आपने बनाया है, अपना बाड़ा बनाए हैं, तो ये कोई मिस्त्री लगा या स्वयं ही बना दिए?
नहीं, ब्रिक वर्क में थोड़ा बहुत शुरू में लगाए थे, बाकी लोहा का सब चीज़ तो अपने किए हैं। ब्रिक वर्क में वर्क ज़्यादा रहता है तो उसमें एक मिस्त्री एक लेबर रहता था, और बाकी लोहा का तो सब चीज़ें अपने किए हैं सब चीज़।
ईंट सीमेंट का जो भी काम हुआ उसमें थोड़ा सा मिस्त्री का सहयोग लिए और बाकी लोहा का टोटल काम आपने स्वयं किया।
हाँ, उसमें एक हेल्पर रखते थे। हाँ, स्वयं स्वयं किए हैं।
तो अगर कोई ऐसा बनवाना चाहे तो क्या आप बना पाए देंगे, बात कर लेंगे उनसे?
नहीं, मेरे पास तो ऐसा भी समय नहीं है।
देखिए, मैं इनसे इसलिए पूछ लिया कि अगर ये हाँ कहते तो बहुत सारे व्यूवर मेरे हैं जो देखते हैं और इस टाइप का फार्म बनवाना चाहते हैं, तो ये क्योंकि हैं?
हाँ, हेल्प कर देंगे हम, हेल्प कर देंगे, आपका भी किए थे।
नहीं, मेरा इस तभी तो मैं बात निकाला कि जब मेरा फार्म बन रहा था तो पूरा इन्हीं का सहयोग था और पूरा इन्हीं के कारण मैं बिल्डिंग करने में एक्सपर्ट हो गया इनका देख देख के, और बहुत ही सहयोग रहा है। लेकिन मैं बहुत बार बार कोशिश करता रहा हूँ कि भाई कमाने का ये भी जरिया ये हो सकता है कि अगर आपको टाइम मिले या लोकल में अगर एक काम मिले तो आप जाके वहाँ कर दें, जो आपका मजदूरी हो ले लें, ऐसा कीजिए, है ना।
हाँ तो हाँ कर देंगे, हाँ कर देंगे।
तो जो भाई पटना के अगल बगल के हैं तो वो इनसे संपर्क कर सकते हैं, नंबर मैं दे दूंगा। अगर इस टाइप का फार्म बनाना होगा तो इनसे राय आके ले सकते हैं और समझ, समझ आ जाने पर इनसे बनवाया भी जा सकता है, जहां तक संभव होगा ये जाके अपना, अपना कर देंगे, ये होगा ना।
हाँ हाँ हाँ।
क्योंकि अब कला है और अब चूंकि प्रैक्टिकल मैन है, रात दिन आप ये काम कर रहे हैं तो बेहतर उनका।
जैसे वो bakri farm सब बनाने के लिए सब क्या आदमी का बना देते हैं, bakri के लिए अलग अलग सिस्टम होता है, उसके अनुसार से होना चाहिए।
हाँ।
अब हम बात बात ही करेंगे तो सब चीज़ उसको ढंग से एक ऐसे कर देंगे, ऐसे वो मिस्त्री बुला के बनवाएगा तो सब बना तो देगा, लेकिन बाद में उसको अनका अनकंफर्टेबल लगेगा।
परेशानी होगा कि हमें कहाँ क्या रखना है,
हाँ, ये कि कैसे हम है कि एक सिस्टम से बना देंगे कि सब चीज़ें वो ऐसा ही होना चाहिए।
कि भाई बच्चे कहाँ रखना है, bakri कहाँ रखनी है।
हाँ, बच्चे कहाँ रखना है, bakri कहाँ रखना है, कौन सा क्या कैसे सिस्टम से होना चाहिए। अब जो नया आदमी है वो मिस्त्री सबको बोलेगा तो देखेगा उस ढंग से बना देगा, लेकिन वो bakri के अनकंफर्टेबल उसमें खुद, खुद ही परेशान हो जाएगा कि हम क्या बना दिए हैं, और फिर बाद में सुधरवाने में उसको बहुत दिक्कत होगा।
बहुत हाँ। जी।
अब मेरे से अथी लेके बनाएंगे, सिर्फ राय ही ले लेंगे, अथी कर लेंगे, तो हम उनको सिस्टम बता दें कि भाई ऐसे ऐसे करिएगा तो ये फायदा होगा, ऐसे ऐसे करिएगा तो ये फायदा होगा।
जी। अच्छा, ये जो आप ऊंचाई जो रखे हुए हैं जिसे नीचे bakri मैगनी कर रही है, नीचे चल जाता है, तो जमीन से कितने ऊंचाई पे अभी हम खड़े हैं जो फ्लोर है?
ये ज़मीन से नीचे छः फीट हाइट है ताकि हम नीचे आराम से बुल सकें। पहले घर पे बनाए थे तो तीन फीट हाइट रखे थे, तो उसमें बुलते थे, बैठ करके बहारते थे तो कमर में दर्द हो जाता था। इसमें है कि हम आराम से बुल करके अथी कर लेते हैं, बाद में होगा तो छोटा गाड़ी से भी अंदर घुसा करके मैगनी निकाल सकते हैं।
फ्यूचर प्लान है कि गाड़ी से भी हम मैगनी निकाल सकते हैं या आसानी से घूम सकते हैं, कोई काम कर सकते हैं, या नीचे कोई जैसे हाँ, जैसे कि अभी कड़कनाथ मुर्गी देख रहे हैं कि नीचे इनका भी है कुछ मात्रा में, और आगे सोनाली मुर्गी भी ये रखेंगे तो इनका फायदा हो जाएगा।
सोनाली मुर्गा भी डालना है नीचे।
पूरी जाली कवर कर देंगे और ऊपर bakri रहेगी, नीचे मुर्गी रहेगी। तो छह फीट का ऊंचाई नीचे से रखा गया है और चाली पर से ऊंचाई कितना है इसका?
नौ फीट।
नौ फीट। तो नौ छह पंद्रह फीट का पूरा ये प्ला है आपका, है ना?
हाँ हाँ, नौ पंद्रह फीट का ही है।
हाँ, पंद्रह फीट में छह फीट पे चाली हम लोग खड़े हैं, ऊपर नौ फीट है।
हाँ हाँ,
तो इतना बनाने में, क्योंकि आयरन का इस्तेमाल, लोहे का इस्तेमाल बहुत ज्यादा है, तो इतना बनाने में आपको कितना खर्च आ गया?
इतना बनाने में नहीं, लेकिन ये पूरा फार्म, बोरिंग वगैरह, लाइन, बिजली सब चीज़ करने में करीब करीब आठ से दस लाख रुपया खर्च हो गया।
दस लाख में मैंने पूरा आपने बताया, पूरा बाउंड्री जो आपने किया कर,
हाँ, सब जाली वगैरह सब चीज़ किए, बिजली कनेक्शन लिए, तार बहुत सारा लगा है क्योंकि ये खेती इलाका है तो यहाँ दूर दूर लाइन रहता है, फिर बोरिंग करवाना पड़ गया, ये सब मिला करके करीब करीब आठ से दस लाख रुपया खर्च बैठ गया।
पूरा बाउंड्री करना, बोरिंग करवाना, ट्रांसफार्मर लाना,
हाँ, ट्रांसफार्मर भी अपने लिए एक प्राइवेट अलग से लगवाए हैं ताकि बिजली का कोई दिक्कत नहीं हो। सबका बड़ा बड़ा फार्म रहता है तो सबका अपना अपना रहता है, तो उसे लाइन लेते हैं तो वो बोलता है मेरा लोड घट जा रहा है, इसलिए हमको खुद भी ट्रांसफार्मर अपने लगवाना पड़ा।
यानी कि दस लाख रुपया पूरा आप इन्वेस्ट कर चुके हैं। और अभी बकरियों को आप जो अभी खिला रहे हैं, क्योंकि अभी बरसात हुआ था तो घास का किल्लत हुआ था,
हाँ, अभी घास का किल्लत हो गया तो भूसा रखे हुए हैं, तो ये पंद्रह बीस दिन से भूसा खिला रहे हैं। अभी एक डेढ़ महीना का और भूसा, उसके बाद एक महीना बाद मेरा बरसीम घास तैयार हो जाए। खेत भी मेरा रेडी हो गया, कुछ में बरसीम लगाए हैं, हाँ कुछ खेत अभी तैयार कर रहे हैं।
तो कहने का मतलब है कि चराई ये एरिया खुला है, जब खाली खेत रहता होगा तो चराई क्यों नहीं करवाते?
हाँ, चराई कर करवाते हैं।
चराई पे रखते हैं।
हाँ हाँ, चराई पर जब खेत खाली हो जाता है तो फिर सब जगह ले जाते हैं।
और
सब गांव वाला भी बोलते हैं कि खेत में चरा दीजिए ताकि घास टूंग लेगा तो बिया नहीं होगा तो फिर अगला बार घास नहीं जलमेगा।
किसान को भी लगता है कि अगर एक bakri चरा देगा तो मेरा फायदा हो।
हाँ वो लोग बोलते हैं कि हम लोग गड़ेड़िया को बुलवाते हैं, उसको खाना पीना देते हैं, आ करके चरा दे बढ़िया से, तो उसे बढ़िया आप ही चरा दीजिए तो घास ही नहीं रहेगा तो फिर अगला बार जलमेगा नहीं।
हाँ भाई, बीज होने से पहले ही घास bakri खा लेगी तो फिर घास उगेगा नहीं, तो किसानों का लाभ हो जाएगा।
हाँ घास उगेगा नहीं। हाँ।
तो कहने का मतलब है कि जो इधर खेत वाला एरिया है तो खिलाने के लिए इनको चारा क्यों नहीं लगा देते हैं, नेपियर वगैरह?
नेपियर हमको नेपियर का देखते थे कि भाई वो पानी जमता तो ख़राब हो जाता है, इसलिए हम डर के मारे नेपियर नहीं लगा रहे थे, मसूर डाट लगाए थे, वो भी मेरा चौदह पंद्रह फीट का हाइट का हो जाता था।
वो ठीक है, लेकिन नेपियर में भी अगर बरसात का पानी
इस बार अब नेपियर लगाएंगे और खेत बढ़ाना है इस बार, और अभी तो ढाई तीन बीघा खेत लिए हुए हैं, इस बार और एक दो बीघा लेकर के नेपियर वगैरह साल मतलब जो तो तीन साल चलता है वो चारा लगाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि खेती करना भी आसान है, आप खेत ले लीजिएगा रोप दीजिएगा तो हो जाएगा, वो भी बहुत टफ काम है, वो इतना आसान नहीं। तो हमको साल भर ही इसमें सब चीज़ आप रोपते हैं हम कौन घास हो जाता है कौन घास।
देखिए मैं बोल दूं कि अब आया हूं मैं इनके पास तो विस्तार से इनको चीज़ों को समझाऊंगा, गाइड करूंगा क्या घास कब लगाना है और विस्तार से बातों को होगा। सिर्फ मैं वीडियो बनाने के लिए नहीं आता हूं, आता हूं तो कुछ दिशा निर्देश देता हूं। आज से चार साल पहले मैंने इनको ट्रेनिंग दिया है और चार साल से संघर्ष कर रहे हैं, सफलतापूर्वक फार्मिंग भी कर रहे हैं।